हेलो बच्चों, नमस्कार, स्वागत है आप सभी का इस यूट्यूब वीडियो क्लास में, जिसमें आज हम लोग बिहार बोर्ड class 8 के english book radiance से chapter 7 का अध्ययन करेंगे, जिसका नाम है The_mountain_and_the_squirrel, पहाड़ और गिलहरी। यह एक पोयम है। माउंटेन का मतलब होता है पहाड़, स्क्वायरल का मतलब होता है गिलहरी। इन्हीं दोनों के बीच, गिलहरी और पहाड़ के बीच के वार्तालाप को इस पोयम में दिया गया है। सबसे पहले हम लोग इस लेसन को पूरा पढ़ेंगे, हिंदी ट्रांसलेट करके इसका पूरा अर्थ समझेंगे, उसके बाद question answer भी बनाएंगे, question answer का भी हम लोग हिंदी ट्रांसलेट करेंगे, इसलिए video में अंत तक बने रहें। आगे बढ़ने से पहले हम लोग इस पीले बॉक्स के बार्मर को पढ़ लेते हैं। बार्मर में लिखा है what is the squirrel called in your local language. बच्चों, गिलहरी से तो आप सभी लोग परिचित होंगे, उसे आपके स्थानीय भाषा में क्या कहा जाता है? जैसे हमारे यहाँ इसे रूखी भी कहा जाता है, क्योंकि यह बहुत तेजी से किसी भी वृक्ष पर चढ़ जाती है और इस डाल से उस डाल उछलती रहती है। What do you notice about its movement? आपने इसके चाल को कभी गौर से देखा है? वह बहुत फुर्तीली होती है। Where does the squirrel generally live and what does it eat? सामान्यतः गिलहरी कहाँ रहती है तथा वह क्या खाती है? ठीक, तो सबसे पहले इसके टॉप वर्ड मीनिंग को हम लोग भी देखते चलते हैं, इसलिए आप लोग पेन पर पेपर लेकर बैठिए और इसके टॉप वर्ड मीनिंग को साथ साथ में लिखते चलेंगे। माउंटेन मतलब होता है पहाड़, स्क्वायरल मतलब होता है गिलहरी, लोकल मतलब होता है स्थानीय, लैंग्वेज मतलब होता है भाषा, नोटिस मतलब होता है चिन्हित करना, मूवमेंट मतलब होता है चाल या चहल पहल, जनरली मतलब होता है सामान्यतः, लिव मीन्स रहना, it means खाना। तो हम लोग अब इस पार्ट को पढ़ते हैं, लेसन को। The_mountain_and_the_squirrel had a quarrel. एक बार पहाड़ और गिलहरी के बीच झगड़ा हुआ। क्वारल का मतलब होता है झगड़ा। And the former called the latter little prig. जब झगड़ा हुआ तब पहले ने दूसरे से कहा, मतलब पहाड़ ने गिलहरी से कहा, लिटिल प्रिग तुच्छ जीव, मतलब तुम एक तुच्छ प्राणी हो। One replied, you are doubtless very big, but all sort of thing and weather must be taken it together to make up a year and a sphere, and I think it no disgrace to occupy my place. तब गिलहरी ने पहाड़ से कहा, अब देखिए गिलहरी ने पहाड़ से को क्या जवाब दिया। गिलहरी ने पहाड़ को कहा, बेशक तुम बहुत बड़े हो, बहुत विशाल हो। किसको? पहाड़ को। परंतु तुम्हें यह बात समझनी चाहिए कि जिस प्रकार एक वर्ष को बनने में हर मौसम का योगदान होता है तथा इस संसार को बनने में हर छोटे बड़े चीज़ों की आवश्यकता होती है, उसी प्रकार इस प्रकृति में जितना तुम्हारा योगदान है उतना ही मेरा भी योगदान है। यहाँ कोई बड़ा और छोटा नहीं होता है, और मैं छोटा हूँ इसके लिए मैं थोड़ा भी अपने आप को अपमानित महसूस नहीं करता हूँ। कौन बोला? गिलहरी ने बोला। अब इसके कुछ टॉप वर्ड मीनिंग को लिख लेते हैं। फॉर्मर, फॉर्मर का मतलब होता है पहला, कॉल्ड, कॉल्ड मीन्स होता है कहना, लेटर, लेटर का मतलब होता है बाद वाला, लिटिल प्रिग मीन्स तुच्छ जीव, बन का मतलब होता है वैसा जीव जिसके शरीर पर बहुत सारा बाल हो, रिप्लाइड का मतलब होता है जवाब देना, डाउटलेस का मतलब होता है निसंदेह, बेशक, बिग मतलब बड़ा, ऑल सॉर्ट ऑफ थिंग मतलब हर छोटे बड़े चीज, वेदर मतलब होता है मौसम, टुगेदर का मतलब होता है एक साथ, स्फेयर का मतलब होता है गोला या संसार, डिसग्रेस का मतलब होता है अपमान, ऑक्यूपाई का मतलब होता है जगह छेकना, प्लेस मतलब जगह। If I am not so large as you, you are not so small as I and not half so spry. अगर मैं तुम्हारे जितना विशाल नहीं हूँ तो तुम भी मेरे इतना छोटा नहीं हो और मेरे जितना फुर्तीला भी नहीं हो। इसके कुछ वर्ड मीनिंग को लिख लेते हैं। लार्ज मतलब बहुत बड़ा, स्मॉल मतलब छोटा, हाफ मतलब आधा, स्प्राई मीन्स फुर्तीला। I shall not deny you make a very pretty squirrel track. मैं इस बात से भी इनकार नहीं करता हूँ कि तुम मुझे यहाँ रहने के लिए एक सुंदर सा मार्ग प्रदान करते हो। पहाड़ में गिलहरी बहुत अच्छे से रहता है। Talent different all is well and wisely put. गुण या प्रतिभा, दक्षता जो होता है वह हर वस्तु का अलग-अलग होता है, ठीक। और इस संसार में जितने भी वस्तु छोटे हैं उन सभी में बड़ी चतुराई से प्रकृति ने अलग-अलग गुण रखे हैं। अब ऐसा नहीं है कि कोई छोटा है तो उसमें गुण नहीं है और कोई बड़ा है तो उसमें बहुत सारा गुण है, ऐसे नहीं है। सभी में कोई ना कोई अलग-अलग तरह का गुण विद्यमान है। If I can not carry forest on my back neither can you crack a nut. गिलहरी कहता है अगर मैं अपने पीठ पर जंगल नहीं उगा सकता तो तुम भी इतने विशाल होकर भी एक अखरोट नहीं फोड़ सकते, ठीक। अब इसके टफ वर्ड मीनिंग को लिख लेते हैं। डेनी, डेनी का मतलब होता है इनकार करना। प्रीटी, प्रीटी का मतलब होता है सुंदर। ट्रैक का मतलब होता है रास्ता या मार्ग। टैलेंट का मतलब होता है गुण। डिफरेंट का मतलब होता है अंतर। वेल मीन्स अच्छा। वाइजली मतलब चतुराई से। कैरी मतलब ढोना या उगाना। फॉरेस्ट मीन्स जंगल। बैक मीन्स पीठ या पीछे। क्रैक मीन्स तोड़ना। नट मीन्स अखरोट। इस पोएम के जो लेखक हैं उनका नाम है राल्फ वाल्डो इमर्सन। ये अमेरिकन लेखक हैं, इंग्लिश के लेखक हैं।
आपके इस बुक में भी बहुत सारे टॉप वर्ड मीनिंग दिए गए हैं जिसको आप वीडियो पोज करके या स्क्रीनशॉट लेकर लिख सकते हैं। अगर आपको हमारा ये वीडियो अच्छा लग रहा हो तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें, लाइक करें तथा अपने दोस्तों में शेयर करें। मेरा ये वीडियो आप सभी बच्चों और बड़ों के जीवन में थोड़ा भी महत्व रखता हो तो आप मेरे चैनल को अवश्य सब्सक्राइब करें और सभी वीडियो को अवश्य देखें। अब चलिए question answer को बनाते हैं। लिखा है आंसर द फॉलोइंग, निम्नलिखित के उत्तर दे। What is the poem about, कविता किस बारे में है? तो कविता या कविता जो है वह गिलहरी और पहाड़ के झगड़े के बारे में है। Who started the quarrel, झगड़ा किसने शुरू किया? तो पहाड़ ने झगड़ा शुरू किया। Do the mountain and squirrel have the same talent, give reason for your answer. क्या पहाड़ और गिलहरी में एक जैसा प्रतिभा है? अपने जवाब के लिए कारण दे। तो नहीं, पहाड़ और गिलहरी में एक जैसा प्रतिभा नहीं है, दोनों के अलग अलग प्रतिभा है। How did the squirrel defend himself, गिलहरी ने अपना बचाव कैसे किया? तो गिलहरी ने अपना बचाव सही तर्क देकर किया। तो इस चारों प्रश्न का उत्तर हमने बनाया है, आप उसका एक, एक स्क्रीनशॉट ले लीजिए। आई होप आपने स्क्रीनशॉट ले लिया होगा। अब हम लोग नेक्स्ट क्वेश्चन को बनाते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, say whether the following statement are true and false. उन्होंने निम्नलिखित वाक्यों को स्टेटमेंट में यह बताना है कि सही है या गलत। कह रहा है the squirrel was very wise, गिलहरी जो था वह बहुत चतुर था, सही बात है, यहाँ लिखेंगे ट्रू। उसके बाद कह रहा है the mountain was proud of its size, पहाड़ जो था उसको अपने बड़ा होने पर बहुत घमंड था, सही बात है, उसको बहुत घमंड था, ट्रू लिखेंगे। The squirrel argue the everyone has his या हर ओन क्वालिटी, गिलहरी ने कहा कि हर छोटे बड़े चीजों का अपना अपना क्या गुण है, सही है, तो लिखेंगे true. The squirrel can not break a nut, गिलहरी अखरोट नहीं तोड़ फोड़ सकता है, नहीं, यह गलत बात है, यहाँ फॉल्स लिखेंगे, गिलहरी तो अखरोट फोड़ देता है आराम से। Bigger creature have no right to be proud of their size, मतलब जो बड़े जीव हैं उनको अपने साइज को लेकर अपने बड़े होने का घमंड नहीं होना चाहिए। हाँ, ये बात सही है, ट्रू लिखेंगे यहाँ, उनको घमंड नहीं होना चाहिए। अब नेक्स्ट क्वेश्चन है कि इनमें दिए गए ये क्वेश्चन का कौन तर्क है इस चारों में से, उसको चुनना है।
यह है who is referred to as bun, मतलब किसके लिए बन शब्द का वर्ड का इस्तेमाल किया गया है। तो लिखेंगे यहाँ स्क्वायरल के लिए, यानी बन जिसके शरीर पर बहुत ज़्यादा बाल होता है उसको बन कहा जाता है। तो गिलहरी के शरीर पर बहुत ज़्यादा बाल है। All is well and wisely put means, मतलब इसका मतलब क्या है, इसका तात्पर्य क्या है। All is well and wisely put का मतलब होता है nature has given particular talent of particular thing, यानी उससे तात्पर्य यही है कि मतलब प्रकृति हर अलग अलग तरह के जीवों को हर अलग अलग तरह के गुणे गुण दिए हैं, इसका मतलब यही होगा। हो गया। अब नेक्स्ट हमारा question answer है, इसमें पांच क्वेश्चन है। पहले इसका हम हिंदी ट्रांसलेट कर देते हैं, उसके बाद इसका आंसर देंगे। Answer each of the following question in not more than 50 word, यानी निम्नलिखित प्रश्नों के आंसर जो है 50 वर्ड के अंदर ही देना है। फर्स्ट क्वेश्चन है, why do you think the mountain call the squirrel little freak. आपको क्या लगता है कि पहाड़ गिलहरी को छोटा जीव क्यों कहता है? इसका आंसर देंगे हम, पहले इसको हिंदी ट्रांसलेट कर लेते हैं। What qualities of the mountain does the squirrel appreciate, list them. गिलहरी पहाड़ के किस गुणों की सराहना करती है, उनकी सूची बनाइए। What task is the mountain unable to perform, पहाड़ कौन सा कार्य करने में असमर्थ है। Do you appreciate the logic of squirrel, give reason. क्या आप गिलहरी के तर्क की सराहना करते हैं, कारण दीजिए। Was the reaction of the squirrel justified, give reason. क्या गिलहरी की प्रतिक्रिया जायज थी, कारण दीजिए। तो इसका आंसर ये रहा आपके सामने, आप इसका एक, एक स्क्रीनशॉट ले लीजिए। आई होप आपने स्क्रीनशॉट ले लिया होगा। तो मिलते हैं नेक्स्ट video में, तब तक जय हिंद, नमस्कार।